नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं Desh Ke mudde. Desh Ke mudde में आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो जितना संवेदनशील है उतना ही ज्यादा महत्वपूर्ण भी है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं Religious conversion यानी कि धर्म परिवर्तन पर। पिछले कुछ समय में जिस तरह की घटनाएं सामने आई हैं भारत में और भारत के पड़ोसी देशों में भी, उसको देखकर ये लगता है कि धर्म परिवर्तन एक समस्या बनती जा रही है और एक बहुत बड़ा चिंता का कारण बनता जा रहा है हमारे देश पर। इसी मुद्दे पर आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं Bharatiya Janata Party के प्रवक्ता Shri Tarun Vijay जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद।
महाभारत में कहा गया है, धर्मो रक्षति रक्षता, अर्थात मनुष्य धर्म की रक्षा करे तो धर्म उसकी रक्षा करेगा। और शायद इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारे संविधान के जो रचनाकार हैं उन्होंने हमारे देश में एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाने की हमारे देश को कोशिश करी और हमारे संविधान में ऐसे ही कानूनों का प्रावधान करा कि यहाँ पर सभी को फ्रीडम टू रिलीजन यानी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार मिले। लेकिन आज जिस तरह से धर्म परिवर्तन एक व्यवसायीकरण बनता जा रहा है, पॉलिटिक्स ऑफ कन्वर्जन राजनीतिकरण होता जा रहा है, इसी पर सर सबसे पहले हमारा आपसे यही सवाल है कि क्या हमें संवैधानिक समीक्षा की जरूरत है?
देखिए, धर्म का अर्थ रिलीजन नहीं है। पहली बात तो इस संदर्भ में ये समझनी चाहिए।
जी।
जब हम रिलीजियस कन्वर्जेंस की बात करते हैं तो वह मजहब, संप्रदाय, पंथ या आस्था का परिवर्तन होता है। धर्म का अर्थ है एक जीवन पद्धति, एक वे ऑफ लाइफ जिसको सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार किया है।
जी।
अब हिंदू जो है वह एक धर्म है जिसको सर्वोच्च न्यायालय ने ही अपने एक फैसले में कहा कि यह जीवन की पद्धति है जो प्रकृति के उपासक हैं, जो मनुष्यों पे दया करते हैं, उदार हृदय वाले हैं, माता-पिता का सम्मान करते हैं और इस भूमि को अपनी मातृभूमि, पितृभूमि, पुण्यभूमि मानते हैं।
जी। हम्म।
सिंधु नदी के इस ओर रहने वाले हिंदू इंडियन कहलाए गए और इंडस उस नदी का ग्रीक शब्द था और इंडस को के उधर रहने वालों को ग्रीक लोगों ने इंडियन कहा।
जी। जी।
उस नाते हिंदू शब्द भी राष्ट्रवाचक शब्द है, वह हमारी नेशनैलिटी दिखाता है।
जी।
लेकिन कालांतर में एक रोचक बात यह हुई कि जहाँ India, इंडियन और इंडस ये संपूर्ण भारत के लिए लागू हो गए और प्रचलित हो गए, वहीं पे हिंदू एक जीवन पद्धति को मानने वाले समाज का नाम हो गया।
जी।
दिक्कत यह हुई कि जब विदेशी आक्रमणकारी यहाँ पर आए तो उन्होंने अपना राजनीतिक साम्राज्य फैलाने के साथ-साथ उस राजनीति के साथ वे अपने साथ जो मजहब लेकर आए थे उसको भी यहाँ तीर, तलवार, जोर जबरदस्ती, लोभ, लालच, भय और विभिन्न प्रकार के प्रलोभनों के माध्यम से फैलाने का प्रयास किया।
जी।
इस कारण जो वे मतांतरण हुए, उन मतांतरणों के कारण भारत में एक ऐसा वर्ग बन गया जो भारत में पला बढ़ा, लेकिन उसकी भारत के प्रति कोई आत्मीयता, श्रद्धा और निष्ठा नहीं रही।
जी। नहीं रही।
यह देखकर स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि जब आप यहाँ एक व्यक्ति का मतांतरण करते हैं, when you convert a person in India from Hinduism, from Hindu dharma to any other religion, it's not just one person less from Hindu dharma, it is one more enemy increased against the nation and against Hindu dharma.
जी। जी। ji. ji. hmm.
These were the strong words used by Swami Vivekananda against the very spirit of religious convergence.
Swami Vivekananda. Ji.
And Mahatma Gandhi, in his biography and in his editorials and speeches, vehemently opposed the Christianization and the proselytization of, uh, uh, these, uh, religious, uh, conver-, uh, convergence.
hmm.
So he was against it. वो कहते थे कि मैं समस्त विश्व को और तमाम दुनिया के संप्रदायों और मतों को अपने राम के माध्यम से देखता हूँ और यह मेरा हिंदू धर्म ही है जो मुझे अहिंसा की शक्ति देता है।
हम्म।
तो वह भारत में ईसाइयों के द्वारा किए जाने वाले मतांतरण को एक व्यापारिक मतांतरण मानते हुए उसके विरुद्ध बोलते थे।
जी। जी।
स्वतंत्रता के बाद इसमें और अधिक समस्याएं पैदा हो गई और इस कारण 1977 के आसपास भारत में एक विधेयक लाया गया जिसका नाम था धर्म स्वातंत्र्य विधेयक, और इसको लेकर काफ़ी चर्चा हुई।
जी। जी।
इसमें यह प्रावधान था कि लोभ, लालच, भय के कारण जो भी मतांतरण किया जाए उस पर प्रभावी ढंग से रोक लगाई जाए।
हम्म।
हालांकि कानून है पर उनका प्रभावी इस्तेमाल नहीं होता।
हम्म।
और मैं यहाँ एक बात बता दूं कि थॉमस जेफरसन ने 1876 में, सॉरी, 18वीं शताब्दी में 1746 ऐसे में अमेरिका में यह कानून लागू किया था, फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट, और उसमें उन्होंने धर्म परिवर्तन के विरुद्ध, अ, कानून का प्रावधान किया था।
जी। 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 ओके। जी।
यह अमेरिका में उस समय हो चुका था।
हम्म।
अभी जैसे आपने बात करी कि धर्म का व्यापारीकरण होता जा रहा है धर्म परिवर्तन के नाम पर, तो क्या एक व्यवसाय बनता जा रहा है? साथ में इसमें राजनीतिक हम देखें जो तो राजनीतिकरण भी, कुछ पॉलिटिकल रीजंस भी इन्वॉल्व होते हैं, तो इसके मूल में कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि राजनीति और विदेशी कंपनियों का भी पैसा लगा हुआ है।
केवल विदेशी कंपनियां नहीं, विदेशों का पैसा लगा है, विदेशी ताकतें भारत को अस्थिर करने के लिए मजहब, संप्रदाय और ये मतांतरण का हथियार इस्तेमाल करती हैं।
जी।
It's a colonial political tool to destabilise nation.
हम्म।
और भारत को अस्थिर करने के ये प्रयास, आपको ध्यान होगा कि जब मीनाक्षीपुरम का कांड हुआ तो पूरे भारत में तूफान खड़ा हो गया था और तब डॉक्टर कर्ण सिंह ने विराट हिंदू मंच बनाया था और संपूर्ण देश में उस मीनाक्षीपुरम में हिंदुओं के इस्लाम में मतांतरण के विरुद्ध एक ऐसा विशाल और विराट आक्रोश पैदा हुआ जिसने सरकार हिला दी थी।
जी। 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 हम्म।
और उसके बाद शाहबानो की कांड में आपने देखा कि किस प्रकार सरकार ने तुष्टिकरण करके सर्वोच्च न्यायालय को फैसले को बदलने के लिए एक बूढ़ी विधवा को 35 रुपए महीना पेंशन न मिले, केवल इसके लिए उन्होंने संविधान में परिवर्तन किया और कानून बनाया।
बिल्कुल। तुष्टिकरण। हम्म।
तो ये तुष्टिकरण और विदेशी ताकतों द्वारा भारत को अस्थिर करने के लिए करोड़ों डॉलर यहाँ भेजे जाते हैं। अभी देखिए, मैं एफसीआरए की रिपोर्ट लाया हूँ जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रिपोर्ट है, और इसमें बताया गया है कि सबसे ज़्यादा भारत में जो विदेशी धन आ रहा है वह ईसाई संस्थाओं को मिल रहा है।
जी। जी। हम्म।
कहाँ जा रहा है ये पैसा?
बिल्कुल।
ये ग्रामीण क्षेत्रों में भारत के गरीबों और जो बेबस लोग हैं उनके मतांतरण के लिए इस्तेमाल।
हम्म।
अकेले दिल्ली में पिछले एक वर्ष में 1815 करोड़ रुपए केवल वॉलंटरी एजेंसीज को, एनजीओज को मिले हैं और दूसरे क्रमांक पर तमिलनाडु है जिसे सोलह करोड़ रुपए विदेशी सहायता मिली है वहां के एनजीओज को।
जी।
और ये तमाम जो सहायता है ये ईसाई संस्थाओं को विभिन्न उनके जो उद्देश्य हैं उनकी पूर्ति के लिए मिला मिलता है। तो यह एक प्रकार से विदेशियों का यहाँ एक राजनीतिक उपकरण रहा है।
जी। जैसा आपने अभी हमें बताया कि किस तरह से विदेशों का जो पैसा आ रहा है वो कहाँ जा रहा है, इसका कोई लेखा जोखा नहीं है। एनजीओ को दिया जा रहा है पर वो कहाँ यूज हो रहा है। कुछ केसेस भी आपने रखे, शाहबानो केस की भी बात करी। अभी हाल ही में Assam में भी कुछ ऐसे केसेस सामने आए हैं जहां नाबालिग लड़कियों का धर्म परिवर्तन किया गया है, लेकिन अभी तक Assam सरकार जो है वो चुप्पी साधे बैठी है इस सारे मामले पर। तो इस पर आपका क्या कहना है?
Assam में तो बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठ के कारण वहां पर भारत द्रोही एक भयानक इस्लामीकरण की प्रक्रिया चल पड़ी है।
जी।
वहाँ 43 से अधिक ऐसे विधानसभा क्षेत्र हो गए हैं जहाँ पर बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठियों का वोट जो है वह निर्णायक हो चुका है और इस कारण Assam की कांग्रेस सरकार में यह हिम्मत ही नहीं रहती है कि वह इस प्रकार जो भारत और हिंदुओं के विरुद्ध षड्यंत्र हो रहे हैं उसके बारे में आवाज़ उठाए।
हम्म। जी।
यह जो नाबालिग हिंदू लड़कियों का वहाँ पर मतांतरण हुआ है, ये भारत के लिए एक चुनौती है और एक चेतावनी है।
जी, जी। बिल्कुल।
ये समाज को तोड़ने और भारत को अलग तोड़ फिर से विभाजित करने का एक प्रयास है।
जी।
जो ये मुस्लिम घुसपैठिए बांग्लादेश से आ रहे हैं गैरकानूनी रूप से, यह आज़ादी से पहले की एक बहुत बड़ी योजना चल रही है और उसमें यही था कि किस प्रकार से भारत में वहाँ की जनसंख्या को कम करके एक जनसांख्यिकी आक्रमण किया जाए।
जी।
It's a demographic invasion of India. और इस प्रकार बांग-, बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठियों ने Assam में तो हिंदू जनसंख्या को बहुत अधिक, अ, उनको प्रभावी किया है, कम किया कर दिया है।
जी।
अनेक विधानसभा क्षेत्रों में वे आ गए हैं, निर्णायक हो गए हैं। और ये जो घटनाएं हैं ये पूरे देश के राष्ट्रीय समाज के लिए, देशभक्त समाज के लिए एक चुनौती है। और मैं समझता हूँ इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको एकजुट होकर ये जो भारत की संस्कृति और सभ्यता को मानने वाले लोगों के खिलाफ ये आक्रमण है, इसके खिलाफ खड़े होना चाहिए।
जी। जी। आपने कहा जैसे बाहर के ही घुसपैठिए आकर हमारे ही देश पे कब्जा कर रहे हैं और हमारे ही लोगों का मतांतरण कर रहे हैं, उनका धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, जबरन कर रहे हैं। इसके बावजूद चीजें सामने हैं, खुले में हैं, लेकिन सरकार अभी तक इन चीजों पर चुप्पी साधे बैठी है, चाहे वो Assam की सरकार हो या सेंट्रल गवर्नमेंट भी हो। क्यों सरकार की तरफ से कड़े कदम नहीं लिए जा रहे हैं और आप अपनी तरफ से सरकार को क्या बोलना चाहेंगे इस पर?
देखिए कि यह सरकार तो वही है जिसे देखकर कहा जा सकता है कि अंग्रेज कितनी आसानी से भारत को गुलाम बनाने में सफल क्यों हुए।
जी।
इन लोगों के कारण सफल हुए जिनमें न देशभक्ति है, न संस्कृति भक्ति है, न समाज की रक्षा करने का साहस है। हम लोग पाकिस्तान में रिंकल कुमारी के मतांतरण, जबरन निकाह और उसके उस पर जो जबरदस्ती हुई उस पर यहाँ प्रदर्शन करते हैं।
जी। जी। जी।
संसद में हमने ये आवाज उठाई, पर हम किस मुंह से उठाते हैं?
जी। हम्म।
हम हिंदुस्तान में हिंदुओं की रक्षा नहीं कर पाते, हिंदुस्तान में हिंदू लड़कियों के जबरन मतांतरण को रोक नहीं पाते और उस पर हम समाज को इकट्ठा नहीं कर पाते।
जी। जी।
ये वो स्थिति दिखाता है जिसको देखकर 1925 में डॉक्टर हेडगेवार ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की थी और उन्होंने कहा था कि जब तक इस देश का बहुसंख्यक हिंदू समाज संगठित नहीं होता वो हिंदुस्तान की रक्षा नहीं कर पाएगा। और इसलिए यह जरूरी है कि जहां संविधान द्वारा सबको स्वतंत्रता मिली है, वहां यह भी ध्यान रखना होगा कि भारतवर्ष का विभाजन ये मजहबी नफरत और मजहबी विद्वेष के कारण हुआ।
जी।
जो 1947 में 10 लाख से अधिक हिंदुओं का कत्लेआम हुआ, मुस्लिम भी मारे गए, ये इसलिए हुआ क्योंकि एक वर्ग ने एक मतांधता और कट्टरपंथ इसको जन्म दिया।
जी। जी।
तो मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, ये हम गाते जरूर हैं, लेकिन हमारे सामने अभी पैंसठ साल पहले का हादसा है कि मजहब ने ही सिखाया आपस में बैर रखना।
आपस में जी। बिल्कुल।
तो ये हमें सबक देता है कि हम संविधान में इस प्रकार की धाराओं को लाने के बारे में विचार करें कि जिससे हमारी संस्कृति, सभ्यता और बहुसंख्यक समाज की भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, सबको स्वतंत्रता रहे।
बिल्कुल। जी।
भारतवर्ष एक प्लूरलिस्टिक कंट्री है, लोकतांत्रिक देश है, क्योंकि यह हिंदू बहुल देश है।
जी।
अगर यह हिंदू बहुल देश नहीं होता तो यह भी बांग्लादेश और पाकिस्तान की तरह से जो अल्पसंख्यक है उनके तमाम अधिकारों को समाप्त करने वाला एक धार्मिक, एक थियोक्रेटिक स्टेट बन जाता।
जी।
पर यह हिंदू समाज यहाँ बहुसंख्यक है, इसलिए इसने लोकतंत्र दिया, संविधान की स्वतंत्रता दी और प्रत्येक वर्ग को पूरी तरह से समान अधिकार देते हुए कहा कि आप किसी भी मार्ग से ईश्वर का आ-, आ-, आराधना करें, आप पहुंचेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। क्रिएटिव लिव है। आराधक जी।
सर्वदेव नमस्कारम केशवम प्रतिगच्छति, हम तो इसको मानने वाले हैं।
बिल्कुल। संविधान जो हमारा रखा गया, बनाया गया, इसी शायद जो विभाजन का आपने दर्द कहा, उसी को ध्यान में रखते हुए कि सब अपनी खुशी से रहें, अपने आप से धर्म को अपनाएं जिसको वो, जिसका वो पालन करना चाहते हैं। लेकिन और धर्म परिवर्तन की ये जो घटनाएं हैं, इनका सबसे ज्यादा असर तब दिखता है, हम विभाजन से बचना चाहते हैं, जब कुछ कम्युनिटी के लोग खुद ही अलग राज्य की मांग करने लगते हैं। यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ National Liberation Front of Tripura की, जिन्होंने बाकायदा एक ईसाई राज्य अलग से बन-, अ, बनाने के लिए आंदोलन किया है और उनकी घोषणा में साफ लिखा है कि वो त्रिपुरा को खुद की राजधानी बताना चाहते हैं। तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है ये, लेकिन इस पर भी सरकार की तरफ से अभी तक कोई कड़े कदम नहीं उठाए गए हैं।
क्योंकि ये सरकार भारत के स्वतंत्रता, सार्वभौमिकता और यहाँ की संस्कृति की रक्षा करने का मन ही नहीं रखती है। इस सरकार का मन केवल वोट और केवल सत्ता में है। भारतवर्ष की जो आत्मा है उसकी रक्षा में सरकार का मन नहीं है।
हम्म। जी।
इस कारण जो मतांतरित लोग हैं, जो कन्वर्टेड लोग हैं, वे भारत के प्रति निष्ठा नहीं रखते हुए यहाँ विद्रोह करते हुए भारत के खिलाफ फौजें रखते हैं।
जी। जी।
अब नागालैंड में Nagaland socialist council of Nagaland इसका हेडक्वार्टर्स है। इजाक मुइवा ग्रुप है और एक दूसरा ग्रुप है खापलांग ग्रुप।
जी। जी।
इजाक मुइवा ग्रुप का जो हेडक्वार्टर्स है वो दीमापुर के पास में हेब्रॉन में है।
अच्छा।
हेब्रॉन में वहाँ की फौज है उनकी एनएससीएन की, बाकायदा उनकी रेगुलर आर्मी है, उनके पास विदेशों से आने वाले हथियार हैं और वह जब शांति के लिए भारत से बात करती है तो उसको कहा जाता है नागा एनएससीएन India टॉक्स। ये अपने आप में सेल्फ डिफीटिस्ट एटीट्यूड है हिंदुस्तान की सरकार का।
हम्म।
वह एक आतंकवादी, भारत द्रोही, भारत के खिलाफ करने, काम करने वाला संगठन है और वह अपना स्वतंत्रता दिवस अलग मनाते हैं, गणतंत्र दिवस अलग मनाते हैं और एक ईसाई नागालैंड बनाने का पूरी तौर पे घोषणा करते हैं, जिसको उन्होंने नाम दिया नागालिम।
हम्म। जी। हम्म।
केवल त्रिपुरा का जो आपने उदाहरण दिया वह केवल त्रिपुरा में ही नहीं है, मैं आपको नागालैंड की बात बताता हूँ।
जी। हम्म।
और नागालिम में वे अरुणाचल, Assam, मणिपुर, मिजोरम, यहाँ के अन्य नागा गांवों को भी साथ में जोड़कर एक चर्च केंद्रित नागालिम बना रहे हैं और जिसका उद्देश्य है कि सबको क्राइस्ट की शरण में लाना।
जी। हम्म। हम्म।
और ये भारत सरकार का गृह मंत्रालय भी मानता है कि जो नागालैंड का चर्च है वह इन विद्रोही संगठनों का साथ दे रहा है।
जी।
ये स्थिति मणिपुर में है, ये स्थिति आपकी मिजोरम में है। तो यह इस बात को बताता है कि विदेशी ताकतों और विदेशी पैसे के बल पर लोभ लालच से जो मतांतरण या कन्वर्जन किया जाता है वह भारत की रक्षा और संप्रभुता इसके लिए खतरा पैदा हो जाता है।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। तो किस तरह से, जैसा कि Tarun Vijay जी ने हमें बताया कि किस तरह से देश के अंदर ही ऐसी संस्थाएं, ऐसे संगठन चल रहे हैं जिससे देश को ही खतरा है, देश की सुरक्षा को खतरा है, लेकिन सरकार इन मुद्दों के सामने आने के बावजूद निष्क्रिय बैठी हुई है। एक और एग्जाम्पल हम देते हैं डॉक्टर जोसेफ डिसूजा, जो कि क्रिश्चियन काउंसिल के भी प्रेसिडेंट हैं। हम ईसाइयों द्वारा भी धर्म परिवर्तन की बात कर रहे थे। है तो ये क्रिश्चियन और धर्म परिवर्तन के इन पर कई बार आरोप लगते रहे हैं, जबरन धर्म परिवर्तन के। तो इस तरह के और भी कई संगठन चल रहे हैं, तो क्या इन संगठनों को बंद करने के लिए या ऐसे व्यक्तियों को क-, इनके जो भी काम हैं इनको खत्म करवाने के लिए किस तरह के कदम उठाने चाहिए?
कानून को प्रभावी बनाना चाहिए देश में जो भी इस प्रकार की कार्रवाई हो, क्योंकि ये लोग भारत की जनता, समाज और यहाँ की धार्मिक स्वतंत्रताओं का दुरुपयोग करते हुए भारत को आहत कर रहे हैं।
हम्म।
स्वामी दयानंद ने अभी इस बारे में कहा था कि religious conversions are the biggest violence against the people of the country.
जी।
यह भारत के समाज के प्रति एक हिंसा है। इस कारण इसके प्रति ऐसे कानून बनाए जाने चाहिए कि जो यहाँ की स्वतंत्रता और संवैधानिक मर्यादा का उल्लंघन न कर सके। विभिन्न राज्य सरकारों का भी ये कर्तव्य होता है कि जिन क्षेत्रों में ये मतांतरण के काम चल रहे हैं वहाँ पे कड़ाई से निगरानी की जाए और जो विदेशी धन और विदेशी प्रभाव से यहाँ पर लोगों को, गरीब लोगों को, बेबस लोगों को छल बल से मतांतरित कर रहे हैं, उनके विरुद्ध कार्रवाई के उदाहरण दिए जाने चाहिए।
जी। जी।
आपको ध्यान होगा कि 50 के दशक में एक नियोगी कमीशन बना था।
हम्म।
तब कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता पंडित रविशंकर शुक्ल जी, वे मध्य भारत के मुख्यमंत्री थे और वे विद्याचरण शुक्ल जी जो कांग्रेस के नेता रहे, उसके पिता, उनके पिताजी थे, और उन्होंने इन ईसाई पादरियों द्वारा जो कपट और छल से किया जा रहा मतांतरण था उसके विरुद्ध एक उनकी जांच के लिए नियोगी कमीशन बिठाया था।
जी। जी। जी।
और उस नियोगी कमीशन ने ये अपनी रिपोर्ट दी थी, बहुत बड़ी रिपोर्ट है कि किस प्रकार से लोगों को मूर्ख बनाकर, जिसको कहते हैं राइस क्रिश्चियंस, आपने चावल की बोरी दे दी, आपने किसी को दवा दे दी, आपने किसी का कुछ स्कूल में दाखिला दे दिया और उसका उपयोग करते हुए आपने उनको ईसाई बना लिया।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और उस वह कमेटी की रिपोर्ट, जो नियोगी कमीशन है, उसकी रिपोर्ट का अब क्रियान्वयन भी किया जाना चाहिए।
जी।
महात्मा गांधी ने भी ये कहा था कि इस प्रकार जो आप कुछ देखकर आप उनको ईसाई बनाते हैं, यह तो व्यापार है, it's a trade off, सेवा नहीं है।
हम्म। बिल्कुल ऐसा आंकड़ों जी।
सेवा यह होती है जो निश्चल हो और बिना किसी रिटर्न गिफ्ट की आशा के साथ हो, वह सेवा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आप किसी के प्रति कुछ दया दिखाए और फिर उसका आप धर्म छीन लें, आप हिंदू देवी देवताओं का अपमान करें, आप वहाँ जाते हैं, ईसाई पादरी जाते हैं, वे एक लकड़ी की मूर्ति रखते हैं छोटी, और वह ईसा मसीह की होती है, एक लोहे की मूर्ति रखते हैं छोटी, वो हनुमान जी की होते हैं, फिर एक पानी की बाल्टी लेते हैं और उसमें दोनों मूर्तियां डालते हैं, फिर बताते हैं कि देखो आपके हनुमान जी तो डूब गए और ईसा मसीह तैर रहे हैं लकड़ी की मूर्ति होने के कारण।
बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
तो वो कहते हैं कि देखो तुम्हारा देवता जो खुद डूब गया वो तुम्हें कैसे बचाएगा, हमारा देवता तो तैर रहा है वही तुम्हें बचाएगा।
तुम्हें कैसे?
ये घटनाएं छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार के जो वनवासी क्षेत्र हैं वहाँ होती हैं।
जी। जी।
यह कोई ईसा मसीह का करुणा और मैत्री का तरीका है? इसे देखकर स्वामी विवेकानंद ने कहा था, you are not Christians, you are traders, go back to Christ, go back to the compassion and the all pervasive love of Jesus Christ.
ji. जैसा कि हम आपने भी अभी बताया और हमने भी ये देखा है आंकड़ों में ये सामने आया कि अरुणाचल प्रदेश हो, Assam हो, केरला, मेघालय, मिजोरम, यहाँ पे हिंदुओं की आबादी घटी है और ज़्यादातर की जो टारगेट कहते हैं धर्म परिवर्तन के लिए जो टारगेट होता है इनका, वो कमज़ोर और गरीब वर्ग के लोग ही होते हैं। जैसा आपने भी बताया कि आ, उनकी कुछ मदद कर दी और कुछ आ, उनके लिए भला कर दिया, उसके बाद उनका धर्म परिवर्तित कर दिया। एक व्यापार ज़रूर बनता जा रहा है। हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो सरकार जिस तरह से इस पर कदम उठाती है, सरकार की जो नीतियां हैं, एक unfair appeasement of minor communities या मुस्लिम्स हम कह लें, जिस तरह से सरकार अभी आरक्षण देने की बात हो रही थी, ये मुद्दा जो सामने आ रहा है, सभी का कहना है कि फेयर होना चाहिए। तो इस पर आपका क्या कहना है कि सरकार अनफेयर हो रही है, कहीं ना कहीं वोट बैंक की पॉलिटिक्स खेली जा रही है?
जी हाँ, सरकार राजनीतिक फ़ायदे के लिए, चूँकि वह देश में विकास नहीं करती, जनता के हितों को ठीक से उनका पालन नहीं करती है, इस कारण वह फास्ट फूड की तरह से तुरंत कुछ घोषणा करके और तुरंत सरकार बनाना, सत्ता में आना, ऐसे फॉर्मूले ढूंढती है।
हम्म, हम्म,
और ऐसा उसने वह फार्मूला ढूंढा जो मुस्लिम अपीजमेंट का है, जिसमें मुस्लिम समाज को कोई लाभ नहीं हुआ।
जी।
वास्तव में देखा जाए तो आज़ादी के बाद से अब तक कांग्रेस की जितनी सरकारें रही हैं, उन्होंने मुस्लिम तुष्टिकरण के लिए जितनी योजनाएं बनाई, उसका उनके कुछ बड़े नेताओं ने और बड़े संगठनों ने तो फायदा उठाया, लेकिन आम मुस्लिम समाज को कोई भी उसका फायदा नहीं हुआ, न पढ़ाई में, न नौकरियों में, न इंडस्ट्री में और न ही आर्थिक विकास में।
जी।
लेकिन वह उनको मूर्ख बनाते हैं, और मूर्ख कैसे बनाते हैं कि आपको अधिक आरक्षण दे देंगे हम, आपको हम बैंकों से लोन दे देंगे।
जी।
आरक्षण का फायदा तो वे तब उठा पाएंगे जब आप उनको पढ़ाएंगे लिखाएंगे।
जी।
जब उनके यहाँ पढ़ाई लिखाई जाएगी नहीं और कुछ मुस्लिम समाज के वोट बैंक के जो ठेकेदार होते हैं वे इन कांग्रेस या बाकी सेकुलर पार्टियों के साथ एक तालमेल करके उनके फायदा ले लेते हैं, आम आदमी को फायदा नहीं पहुंचता है।
हम्म, जी। जी।
ये राजेंद्र सच्चर रिपोर्ट भी जो कहती है, हालांकि वह एक बहुत ही विभाजनकारी रिपोर्ट है, पर राजेंद्र सच्चर रिपोर्ट आपको 60 साल बनाने की जरूरत क्यों हुई?
जी। हम्म,
अगर आपने 60 साल में मुसलमानों के लिए कुछ किया होता तो ये सच्चर कमेटी की रिपोर्ट की जरूरत ही नहीं पड़ती।
जरूरत नहीं पड़ती, बिल्कुल।
तो मुसलमानों को तो मूर्ख बनाते हैं, लेकिन एक हवा दिखा के दूसरी पार्टियों का और एक झुंझुना दिखा के वे उनका वोट बैंक लेते हैं।
जी। जी।
नतीजे में समाज टूटता है, नतीजे में समाज में एक दूसरे के प्रति विद्वेष, एक दूसरे के प्रति अविश्वास पैदा होता है।
जी। जी।
जैसे इन्होंने सांप्रदायिक हिंसा आ, का एक जो रिलीजियस वायलेंस रोकने का ये एक बिल लाने का प्रयास किया, वह भी यही था कि किस प्रकार से आप एक मुस्लिम माइनॉरिटी समाज का तुष्टिकरण करें और बाकी समाज के बीच और उनके बीच में खाई पैदा कर दें।
जी। तुष्टिकरण। जी।
तो यह कांग्रेस की नीति रही है, इसी के कारण समाज टूटा, इसी नीति के कारण देश का विभाजन हुआ था और इसी के कारण आगे भी देश के विभाजन होने का एक डर पैदा हो गया है।
जी। बिल्कुल। कांग्रेस की जो गलत नीतियां रही हैं शुरू से ही, देश के विभाजन के टाइम से, आज भी उन्हीं मुद्दों को लेकर देश की आंतरिक सुरक्षा को खतरा है, देश की संस्कृति को खतरा है अभी भी। ये हम अपने देश की बात कर रहे हैं। कुछ समय अभी आपने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था रिंकल कुमारी के केस का, जो पाकिस्तान में माइनर कम्युनिटीज़ हैं जो हिंदू रह रहे हैं, वहाँ पर भी जबरन धर्म परिवर्तन हो रहा है। लड़कियों के साथ इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं, उन्हें किडनैप करा जाता है, रेप केसेस सामने आते हैं और धर्म परिवर्तित कर दिया जाता है। इस मामले को विपक्ष ने भी संसद में उठाया है, लेकिन अभी तक सरकार ने इसकी अपनी तरफ से कोई कड़ी प्रतिक्रिया नहीं दिखाई है, अपनी तरफ से कोई कदम नहीं लिए हैं। तो वहाँ के जो लोग हैं उनके हालात को सुधारने के लिए हम क्या कर सकते हैं?
देखिए, मैं ये बताना चाहूँगा कि दुनिया में केवल हिंदू समाज आज ऐसा एक ऐसा समाज है जो लगातार घट रहा है और पूरे दक्षिण एशिया में, जिसे पहले भारतीय उपमहाद्वीप कहा जाता था, इंडियन सबकॉन्टिनेंट, जो कि एक विशाल विराट भारतवर्ष का सांस्कृतिक हिस्सा है, उसमें हिंदुओं पे अत्याचार, उनके मानवाधिकारों का उल्लंघन, उनको अपने ही देश में शरणार्थी बनाना और उनका जबरन मतांतरण करके उनका इस्लाम में निकाह कर देना, यह घटनाएं बांग्लादेश और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बढ़ी हैं।
जी। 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 हम्म। जी।
पाकिस्तान में आज़ादी के समय, विभाजन के समय तेरह प्रतिशत हिंदू थे, आज वहाँ एक प्रतिशत से भी कम हिंदू रह गए हैं।
जी। जी।
वे हिंदू कहाँ गए? और जो थोड़े बहुत हिंदू बचे भी हैं वहाँ पे, तेरह चौदह साल की हिंदू लड़कियाँ स्कूल जा रही हैं, उनका अपहरण करके उनका जबरन दो काजी बुला लेते हैं और उनका मतांतरण कर देते हैं और फिर जबरन उसकी शादी कर देते हैं।
हम्म। जी। जी।
दस दिन पंद्रह दिन उसके साथ ज़बरदस्ती करते हैं। उसके बाद भी वह अगर नहीं मानती है तो कहते तुम्हारे माँ बाप की हत्या कर दी जाएगी।
जी।
वह लड़की कहाँ जाए? इन इस्लामी जिहादियों की बहादुरी देखिए आप।
बिल्कुल।
एक बेबस छोटा सा समाज जो कुछ प्रतिरोध नहीं कर सकता, जो निशस्त्र है, जिसको कोई वहां पे संवैधानिक अधिकार नहीं है, जिसको वहां पे वोट देने का अधिकार नहीं है, जो वहां लोकतंत्र में हिस्सेदार नहीं है, वह चुप रहकर किसी तरह अपना जीवन बसर कर रहा है और उनकी बच्चियों को उठाकर ये अपनी मजहब की और अपने मुल्क की बहादुरी के तमगे ओढ़ते हैं।
हम्म। जी। जी।
इनसे बढ़कर कायर, डरपोक और सबसे गिरावा कौन हो सकता है?
बिल्कुल।
और
तो ये एक स्थिति ऐसी है जो पूरे देश के मानवाधिकारों में विश्वास रखने वाले लोगों को चेतावनी देती है। ये केवल एक हिंदू समाज का प्रश्न नहीं है, यह इंसानियत और ये मानवीयता का प्रश्न है।
जी। बिल्कुल।
ये अमानुषिकता का व्यवहार करने वाले हमारे पड़ोस में रहते हैं, पर दुख है कि यह सरकार फिलिस्तीनियों के मानवाधिकारों पे बोलती है, श्रीलंका के तमिलों के मानवाधिकारों पे बोलती है, यह चीन में जो तिब्बत पे अत्याचार हो रहे हैं और तिब्बती बौद्धों पे जो अत्याचार होते हैं उनके बारे में बोलती है, लेकिन अपने ही पड़ोस में हिंदुओं पर इतने बर्बर और अमानुषिक जो अत्याचार किए जाते हैं उसके बारे में सरकार चुप रहती है, क्योंकि वे हिंदू हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी। जी।
उनका एकमात्र अपराध ये है कि वे हिंदू धर्म का पालन करते हैं, केवल पाकिस्तान और बांग्लादेश में ही नहीं, अपने देश में ही कश्मीर में पांच लाख हिंदू केवल हिंदू होने के अपराध में अपने घर बार से निकाल दिए गए, कश्मीर से शरणार्थी बना दिए गए।
जी। निकाले जा चुके हैं, बिल्कुल। जी।
उनका मात्र यही अपराध था कि वे शिव, कृष्ण और राम की पूजा करते हैं। उनकी स्त्रियों के साथ अपमानित किया गया और मस्जिदों से और उनके घरों पे पोस्टर लगा दिए गए थे कि पंडितानियों को यहाँ छोड़ जाओ और पंडितों तुम कश्मीर घाटी खाली कर दो।
जी।
बाईस साल हो गए हैं, अभी तक वे लोग अपने घर वापस नहीं जा पाए।
जिस तरह से ये दर्द है, हमें भी पता है कि वहाँ पे कश्मीर में रहने वाले हिंदुओं का जो दर्द है, लोग अपने घरों को नहीं वापस जा पा रहे हैं। और आपने भी बिल्कुल सही बात कही कि ये कोई महानता की बात नहीं है, बहादुरी की बात नहीं है। कोई धर्म ये नहीं सिखाता कि तुम जबरन किसी को मजबूर कर दो धर्म परिवर्तित करने के लिए और तुम महान बन जाओ। पाकिस्तान में रिंकल कुमारी के केस की हमने बात करी है। एक बड़ी ही हास्यपद घटना है, क्योंकि मुझे ध्यान आ रही है, मैं यहाँ मेंशन करना चाहूंगी कि रिंकल कुमारी के केस में जो चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के, मिस्टर इफ्तिखार चौधरी, उन्होंने ये जजमेंट दिया था। रिंकल कुमारी का जो फाइनल जजमेंट था, उन्हें अब इंटरनेशनल ज्यूरिस्ट के अवार्ड से नवाजा जा रहा है। और उससे भी ज़्यादा बड़ी विडंबना ये है कि जो संस्था उन्हें ये अवार्ड दे रही है उसके प्रेसिडेंट एक हिंदुस्तानी ही हैं। तो इस घटना पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं समझता हूं कि ये उस हिंदुस्तानी के लिए ही नहीं, पूरे हिंदुस्तानी समाज के लिए शर्म की बात है। रिंकल कुमारी का आर्तनाद, उसकी चीखें आज भी पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में उनकी दीवारों को हिलाती हैं।
बिल्कुल
जिस समय रिंकल कुमारी को सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद में पेश किया गया था, वह चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी कि मैं हिंदू ही रहना चाहती हूँ, मैं अपने माँ के पास जाना चाहती हूँ।
जी, मैं अपनी माँ के पास जाना चाहती
इसका वहाँ की जिन्ना इंस्टीट्यूट ने वर्णन किया, वहाँ की ह्यूमन राइट्स एसोसिएशन जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने इसका वर्णन किया, वहाँ के जो कॉलमनिस्ट हैं जिनमें मारवी सरमद का एक बहुत ही मार्मिक लेख है जो the news Lahore में छपा, और उसमें था कि जब रिंकल कुमारी सुप्रीम कोर्ट में चीखें मार रही थी तो वह वहां उपस्थित प्रत्येक व्यक्ति के कान को फाड़ कर जा रही थी।
जी। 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 जी।
और पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के इसी इफ्तिखार चौधरी जो सुप्रीम कोर्ट का जज है, इसने एक भेड़िए की तरह से मानवाधिकारों का पूरी तरह से कुचलते रौंदते हुए उसको उसके माँ-बाप को सौंपने के बजाय उसको वापस उन लोगों के हवाले कर दिया जो उसका अपहरण करके लाए थे।
जी। जी। जी।
और ये उस व्यक्ति के लिए भी शर्म की बात है जो उस, उसे एक इंटरनेशनल जूरी का अवार्ड दे रहा है।
जूरिस्ट का बिल्कुल।
मैं बताना चाहूँगा कि हिंदुस्तान अपने ही हिंदुस्तानियों के इन्हीं विश्वासघात के कारण हमेशा परास्त हुआ।
बिल्कुल।
कन्हैया लाल माणिकलाल मुंशी ने जो उपन्यास लिखा है जय सोमनाथ, उसमें सोमनाथ विध्वंस और वहाँ हिंदू संघ की सेनाओं के पराजय का एक अद्भुत वर्णन किया।
जी। जी।
वह प्रत्येक भारतीय देशभक्त भारतीय को पढ़ना चाहिए। गजनी ढाई महीने तक शिविर लगा के खड़ा था सोमनाथ मंदिर के बाहर और साहस नहीं कर पा रहा था कि वह सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करे।
जी।
लेकिन उसी सोमनाथ मंदिर का एक पुजारी शिवराशि, यह जय सोमनाथ उपन्यास में वर्णित है, वह गजनी को अपने लाभ और अपनी महत्वाकांक्षा की पूर्ति के लिए गुप्त रास्ते से लेके आया। गजनी की खड्ग का एक प्रहार भगवान सोमनाथ के लिंग पर हुआ और दूसरे प्रहार से उसने उस शिवराशि का भी सर धड़ से अलग कर दिया। शिवराशि तो मारा गया, लेकिन वह हिंदू समाज और भारतवर्ष का कितना अहित कर गया।
जी। बिल्कुल।
यही हम बार-बार दोहराते हैं।
और एक बात ये भी है कि क्या ये सच नहीं है कि जिस तरह से भारत में अगर कोई हिंदुओं का जबरन धर्म परिवर्तन करता है और कोई इसके विरुद्ध आवाज़ उठाता है तो उसको सांप्रदायिक करार दे दिया जाता है, तो एक बहुत बड़ी विडंबना नहीं है ये हमारे देश के लिए?
ये आत्मदैन्य और एक औपनिवेशिक दास मानसिकता जो कॉलोनियल स्लेव मेंटेलिटी है, जो अपने मालिकों को, अपने के गुलाम बनाने वालों को ही एक समय के बाद में सबसे बड़ा खुदा, सबसे बड़ा एक पथ प्रदर्शक और अनुकरणीय मानने लगते हैं।
जी।
उनकी नकल करना ही वे समझते हैं कि हमारे लिए सब सर्वोत्कृष्ट है। तो यह उस गुलाम मानसिकता का परिणाम है कि जब हम अपने देश में अपने ही धर्म और संस्कृति के बचाव की कोशिश करते हैं तो हमको ही कटघरे में खड़ा करने का प्रयास किया जाता है।
जी।
इसके खिलाफ ही एक समान मानवाधिकार हो। हम ये नहीं कहते हैं कि यहाँ हिंदू धर्म राज्य की स्थापना, यहाँ हिंदू थियोक्रेटिक स्टेट हो।
जी। हम्म।
हम कहते हैं कि यहाँ किसी भी मजहब को मानने वाला हो उसको समान अधिकार मिलने चाहिए, उसको समान संवैधानिक अधिकार मिलने चाहिए।
बिल्कुल।
हम पाकिस्तान, सऊदी अरब या बांग्लादेश जैसा नहीं बनना चाहते, लेकिन आप यहाँ के बहुसंख्यक समाज के अधिकारों को कम करके दूसरों को आप विशेष अधिकार दें, यहाँ आपत्ति की बात आती है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
सदियों के बाद हम लोग आजाद हुए हैं, तो क्या इस आजादी का अर्थ यह होना चाहिए कि आज भी हम अपने धर्म, अपनी संस्कृति की रक्षा न कर पाएं, आज भी हम अपने बच्चों की रक्षा न कर पाएं, आज भी हम अपने ही देश में शरणार्थी बन जाएं और अपने घर, खेत, बागीचे, खलिहान ये सब छोड़कर हम श्रीनगर, बारामूला, कुपवाड़ा, अनंतनाग यहाँ के अपने बागीचे छोड़कर हम जम्मू और मुंबई की सड़कों पर, फुटपाथ पर तंबुओं में रहने के लिए मजबूर कर दिए जाएं, तो कैसी आज़ादी और किसकी आज़ादी है ये?
देश स्वतंत्र हो चुका है, विभाजन का दर्द हमने झेला है, लेकिन उसके बावजूद आज अपने ही देश में हमारे ही लोग शरणार्थी बने हुए हैं। धर्म परिवर्तन कर दिया जाता है, जबरन किया जाता है, हालांकि इसकी ऊपर कोई कड़ी कार्रवाई नहीं हुई है, भले ही कितने केसेस सामने आ जाएं। हमारे देश में नहीं, बाहर के मुल्कों में भी जो अल्पसंख्यक हिंदू रह रहे हैं और अब कम्युनिटीज रह रही हैं, उनके साथ भी कोई अच्छा व्यवहार नहीं किया जा रहा है। खैर, धर्म परिवर्तन पर अब सरकार आगे क्या स्टेप लेती है, कैसे इन मुद्दों को हल करती है, ये सरकार के लिए सोचने की स्थिति है। लेकिन सरकार की इस निष्क्रियता से देशवासी कितना दर्द झेलने को मजबूर है, इसको ये एक सोचनीय स्थिति है सरकार के लिए, जिस पर उन्हें चिंतन जरूर करना चाहिए। सर, आप हमारे स्टूडियो में आए और हमें अपना टाइम दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Desh Ke mudde में आज के लिए बस इतना ही। आपसे मुलाकात होगी हमारे एक नए एपिसोड में एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।